लास्ट एपिसोड में आपने देखा कि कैमी की डेथ हो चुकी थी, उसके बाद Davina की भी डेथ हो चुकी है कोल की वजह से, क्योंकि एंसेस्टर उसे मैनिपुलेट कर रहे थे। वही हम देखते हैं Davina को रिजरेक्ट करने के लिए पूरा ट्राई कर रहे थे सब लोग, बट तभी आते हैं माइकलसन्स और फ्रेया उनमें से एक थी जिसने Davina को वापस एंसेस्टर्स के पास भेज दिया, जहां पर एंसेस्टर ने उसकी आत्मा के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। और फ्रेया ने इसलिए किया कि वो इतनी पावर हासिल कर सके एंसेस्टर से, जिससे कि वो Lucien को रोक सके और अपने फैमिली मेंबर्स की जान बचा सके। और ये देख के उन्हें दुश्मनों की लाइन खड़ी कर दी थी, जिसमें से Marcel एक था। और ये देखने के बाद देखा हमने लास्ट एपिसोड में, तो शुरू करते हैं इस एपिसोड को। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करो और 150 लाइक्स के बाद ही गाइस मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा, तो please like this video, channel को सब्सक्राइब करो दोस्तों के साथ, जिससे वो भी अमेजिंग सीरीज देखे, द वैम्पायर diaries, the originals और बाकी सब भी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब। आप देख रहे हैं रहस्य के पार। इस वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे द ओरिजिनल्स का सीजन 3 का एपिसोड नंबर 21। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला फ्यूनरल हम कैमी का देखते हैं जिसको माइकलसन फैमिली ने ज्वाइन किया था, और दूसरा फ्यूनरल था सिर्फ चार लोगों ने ज्वाइन किया था, जो था Davina का, जो थे विंसेंट, जोश, Marcel और कोल। और हम देखते हैं चारों बहुत ज्यादा सैड थे, उनको बहुत ज्यादा कमी लग रही थी Davina की उनकी लाइफ में, क्योंकि वो बहुत ज्यादा कनेक्टेड थे। वहीं हम देखते हैं कैमी के में पूरी माइकलसन फैमिली थी और उसके नॉन पर्सन थे। और हम देखते हैं उसी के बारे में उसके फ्यूनरल के बाद ड्रिंक्स रखी गई थी, जहां पर हम देखते हैं विल केनी आता है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। और ये देख के क्लाउस को थोड़ा डाउट होने लगता है कि यहाँ पर कैसे आ गया है, इसको तो हमने सब कुछ भुला दिया था। और हम देखते हैं विल केनी एक इन्वेस्टिगेशन करने के लिए आया था और उसे डाउट था कि उसकी मौत कैसे हुई है। बट तभी हम देखते हैं क्लाउस बोलता है ये तो ऐसी होगी एक्सीडेंट में और कोई बड़ी बात नहीं है। बट हम देखते हैं विल केनी को अभी भी यकीन नहीं होता और यहाँ वहां तलाशने लगता है। और तभी हम देखते हैं Marcel वहां पर आता है, एक फूल रख के जाता है कैमी की कॉफिन पर और वहां से चला जाता है। और हम देखते हैं Elijah बोलता है इसका गुस्सा अब तक शांत नहीं हुआ क्या? और तभी क्लाउस बोलता है छोटी बात थोड़ी ना थी, बड़ी बात थी, मुझे इससे मिलके बात करनी पड़ेगी वरना बाद में कोई प्रॉब्लम हो सकती है। और ये कहने के बाद सीधा Marcel के पीछे जाने लगता है। फिर हम अगले सीन में डिटेक्टिव विल केनी को देखते हैं, जो अभी विंसेंट के साथ था और ड्रिंक कर रहा था और बोल रहा था कैमी कैसे मरी तुम बता सकते हो? और तभी विंसेंट बोलता है हाँ मुझे पता है, वो थोड़ी बीमार हुई और मर गई। और ये कहने के बाद विल केनी बोलता है ऐसे कैसे हो सकता है कोई ऐसे ही मर जाए, उसका कोई तो रीजन होता होगा ना, कोई बीमार पड़े, कोई एक्सीडेंट हो, और कोई भी रिपोर्ट नहीं है उसकी, ना किसी ने 911 पे कॉल किया, ना कोई रिकॉर्ड है हिस्ट्री का, ना हॉस्पिटल के अंदर है, और कैसे मरी, मुझे सच जानना है। और तभी हम देखते हैं विंसेंट वहां से जाने का ट्राई करता है और बोलता है शायद तुम सच हैंडल ना कर पाओ। पर तभी विल केनी बोलता है मैं हैंडल कर लूंगा और मुझे लग रहा है कुछ तो गड़बड़ इस टाउन के अंदर, और मुझे लंबे टाइम से फील हो रहा था, बट अब हिम्मत है पूछने की और मुझे जानना है। विंसेंट तुम मेरे बहुत पुराने दोस्त हो, तुम्हें मेरी हेल्प करनी पड़ेगी इस चीज में। और तभी हम देखते हैं विंसेंट खड़ा हो जाता है और बोलता है अच्छा तुम्हें जानना है ना सच, सच जानना है ना तो मेरे साथ चलो। और हम देखते हैं विल केनी को अपने साथ लेकर जाता है। वही हम अगले सीन में फ्रेया को देखते हैं जो किसी के फ्यूनरल में नहीं गई थी, घर पे थी और Lucien की जो हड्डियां हैं उनमें से मैजिक को तलाश कर रही थी और पता करने की कोशिश कर रही थी अगर लूशियन मर चुका है तो प्रोफेसी कैसे पूरी होगी और कौन बनने वाला है अगला इविल। और ये सब सोचते हुए मैजिक कर रही थी और वहां पर आ जाता है गुस्से में कोल और बोलता तुम पार्टी नहीं कर रही हो, दूसरी तरह ड्रिंक नहीं कर रही हो। और तभी फ्रेया उसको समझाती है कि अभी भी उनकी जान खतरे में है और वो कुछ ना कुछ अपने भाइयों को बचाने के लिए करती रहेगी। बट कोल बोलता है कि उसको कोई भी इंटरेस्ट नहीं इन प्रोफेसी में, क्योंकि उसके लव ऑफ लाइफ खत्म हो चुकी है, अब उसको कोई फर्क नहीं पड़ता चाहे उसके भाई मरे या जिए, वो तो दूर चला जाएगा और भाड़ में जाए उनकी प्रोफेसी और वो खुद। और ये कहने के बाद वहां से जाने का प्लान बनाता है। बट फ्रेया बोलती है इतना इजी नहीं है, प्रोफेसी सच हो सकती है और मेरे पास अब एंसेस्टर्स का मैजिक है। और कोल मैं जानबूझ के नहीं मारना चाहती थी डेविना को, बट कोई ऑप्शन नहीं था। बट हम देखते हैं कोल उसकी एक नहीं सुनता और बोलता है मुझे एक बहन चाहिए ही नहीं थी, मैं अकेला ही खुश था। और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है और हम देखते हैं बहुत बुरा लगता है दिल से फ्रेया को। और वही हम देखते हैं फ्रेया अब अकेली बैठी थी और अपना मैजिक ट्राई कर रही है और वहां पर पहुंच चुका था Elijah और बोलता है अब तक हुआ क्या नहीं, और तब बोलते नहीं हो पा रहा है, मैं समझ नहीं पा रही हूँ, जब मैं सिचुएशन में जाती हूँ अपने आप सब कुछ बिखर जाता है। और तभी हम देखते हैं उसके कंधे पे हाथ रखता है और विजन देखने के ट्राई करता है और तभी हम देखते हैं उसे एक विजन दिखता है जहां पर कोई एक और मॉन्स्टर आने वाला है उस जैसा ही जैसा लूशियन था। और तभी Elijah उसका हाथ पकड़ता है और विजन देखता है और पता चलता है ये कोई और नहीं मार्शल होने वाला है और मार्शल इन सबको खत्म करने वाला है और Hayley होप के साथ भाग जाएगी क्योंकि उसके पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा और सारे सिबलिंग्स को एक एक करके वो मार देगा। और ये सब सोचने के बाद बहुत ज्यादा टेंस दिखाई देता है क्योंकि मार्शल दोनों क्राइटेरिया पे खड़ा होता है, Elijah को वो दुश्मन है बट क्लाउस का दोस्त है और इन दोनों को अपने दोस्त और दुश्मन दोनों से खतरा था और वो कोई और नहीं मार्शल बनने वाला है। अब फिर हम जोश को देखते हैं जो बहुत ज्यादा ड्रिंक कर रहा था और उसके पास मार्शल आता है और बोलता है मैं रिवेंज लेकर आऊंगा माइकलसन से। और ये कहने के बाद जोश बोलता है मुझे पता है गुस्सा हो, मुझे बहुत गुस्सा है, बट हम क्या करें। और तभी वो वाइल दिखाता है और बोलता है ये वाइल मुझे विंसेंट ने दी है और मैं इससे बन सकता हूँ बिल्कुल लूशियन जैसा। और ये कहने के बाद जोश बोलता है अच्छा तूने मरने के प्लान बना लिए हैं तो मैं ऐसे करता हूँ इस सूट को फिर से ड्राई क्लीन करा लेता हूँ क्योंकि तेरा फ्यूनरल अब जल्दी अटेंड करना पड़ेगा। अरे तू पागल हो गया क्या, अगर तू माइकलसन से पंगा लेगा, उनके खिलाफ अकेला हथियार बनेगा जो उन्हें मार सकता है, तो तू उनसे लड़ाई छेड़ रहा है। और अगर उन्हें एक बार लड़ाई छेड़ दी तो याद रखना वो तुझे मार के ही मानेंगे, और अगर ऐसा हुआ तो फिर मैं अकेला हूँ, और प्लीज ऐसा मत कर। और डेविना होती तो बिल्कुल नहीं करता। और हम देखते हैं जबरदस्ती उससे रखवा देता है वाइल वापस जिससे कि वो ना ले सके। और हम देखते हैं मार्शल उसकी बात मान भी जाता है। अब फिर हम देखते हैं बहुत ज्यादा टेंशन होने लगती है फ्रेया, वहां से जाने की तैयारी करती है और वहां पर फोन करने की कोशिश करते हैं क्लाउस को क्योंकि वो गया था मार्शल से मिलने के लिए और शायद वो टर्न ना हो गया हो। और वहीं हम देखते हैं वो विंसेंट के ऊपर शक करते हैं कि शायद ये सब उसने किया है और उसने मार्शल को लाके दे दिया होगा वाइल। और तभी हम देखते हैं वो चेक करती है अरोरा की बॉडी को और पता लगाती है कि उसके अंदर वो पोर्शन है ही नहीं। और ये सोचने के बाद बहुत ज्यादा टेंस हो जाते हैं और उनको लगता है कि कोई बड़ा खतरा आने वाला है। और ऊपर से अब फ्रेया के पास इतनी पावर भी नहीं है, जितनी पावर थी उसने लगा दी लूशियन को हराने में, और अब उसके पास पावर नहीं है जो मार्शल को आगे रोक सके। अब फिर हम देखते हैं कोल को जो सेम घर के अंदर था और हम देखते हैं कि उसे डेविना की परछाई देख रही थी और हम देखते हैं उसको शीशा टूटता है जिससे डेविना की परछाई दिखती है, उससे उससे गला काटती है और हम देखते हैं बोलते हैं डेविना मैं तुम्हें कुछ नहीं करना चाहता हूँ। और हम देखते हैं वो सिर्फ एक इमेजिनेशन थी जिस तरह की डेविना को देख रहा हो और उसके आसपास ही है डेविना, बट उसे कॉन्टेक्ट नहीं कर पा रही है ढंग से। और ये सब देख के कोल बहुत बुरी तरह से डरा हुआ है। और फिर हम देखते हैं विंसेंट को जो लेके आ चुका था विल कैनी को अपने घर पे, और हम देखते हैं वो पुराना सा खंडर सा घर था और इसको देख के हंसते हुए बोलता है विंसेंट ये मेरा पुराना घर है, मैं और मेरी वाइफ रहा करती थी और मेरी वाइफ की वजह से मुझे घर छोड़ना पड़ा और इस घर को अब कोई नहीं खरीदेगा क्योंकि मेरी वाइफ ईवा सिनक्लेयर यहाँ पर ब्लैक मैजिक करती थी और सैक्रिफिशियल मैजिक करती थी। और ये कहने के बाद विल कैनी को लगता है मजाक कर रहा है, बट तभी वो बोलता है ये रियल है, तुमको पता करना था ना कि कैसे हुई कैमी की मौत, तो ये याद रखो कि यहाँ पर विचेस हैं जैसे मैं हूं। और ये कहने के बाद विल कैनी बोलता था जो तुम बातें बोलते थे वो सब रियल थी और मजाक नहीं था। और ये कह के विंसेंट बोलता है हाँ मैं सब कुछ सच बोलता था बट तुम्हें मजाक लगती थी, यहाँ पर हम सच में विचेस हैं और विचेस की कम्युनिटीज हैं और कम्युनिटी भी मेरे घर के आसपास नहीं घूमती है क्योंकि वो इतना डरती है, उनको ये भूतिया घर लगता है। और तभी एक डिब्बा निकालता है और बोलता है यहाँ पर जो एंसेस्टर्स हैं उनकी लड़ाई हो रखी है माइकलसन फैमिली से और कोई भी इनोसेंट लोग बीच में आएंगे वो सब मरेंगे, बट हमको मिलके रोकना होगा उन एंसेस्टर्स को ये सब करने से और उन मासूम लोगों से मरने से। और उन मासूम में से एक थी कैमी जिसकी मौत हुई है और हमको मिलके उनको रोकना पड़ेगा, उनका लिंक तोड़ना पड़ेगा, लिंक जो कनेक्टेड है लिविंग वर्ल्ड से। और ये कहने के बाद विल कैनी को बताता है इस डिब्बे को मुझे ढंग से रखना है और इस बॉल को ढंग से घुमाना है। अब विल कैनी करवाते हैं एक रेड एक जगह पे और वहां पर विचेस कोई मैजिक कर रही थी, उन सबको गिरफ्तार करवा के वहां से ले जाता है। और हम देखते हैं उस जगह पे बुलाता है फिर विंसेंट को, और बुलाने के बाद हम देखते हैं विंसेंट वहां से कुछ कुछ चीजें चुराता है और वहां पर वो बॉल पे डालने लगता है जैसे कि कोई स्पेल पूरा कर रहा हो। और तभी उस विल कैनी समझने की कोशिश करता है वो करना क्या चाहता है, तो बताता है कि उसको कनेक्शन तोड़ना पड़ेगा स्पिरिट वर्ल्ड का हमारे वर्ल्ड से, और वो तोड़ने के लिए उसे स्पिरिट वर्ल्ड में जाना होगा और ये बॉल को एक ऐसी जगह प्लेस करना होगा जहां से वो पूरा सिग्नल आता है हमारे वर्ल्ड तक, और उसको तोड़ने के लिए उसे उस वर्ल्ड में जाके धमाका करना होगा। और मैं सिर्फ तुमसे इतनी हेल्प चाहता हूं, जब ये सारी चीजें हो सेमेट्री के अंदर कोई भी ना हो तो ज्यादा बेटर रहेगा, बस तू इतना संभाल लेना। तभी विल कैनी पूछता है ये तो मैं समझ गया हूं, बट तू स्पिरिट वर्ल्ड में जाएगा कैसे? और ये कहने के बाद पीछे कोल माइकलसन आ जाता है और बोलता है इसको मरना पड़ेगा उसके लिए। और तभी विल कैनी बोलता है ये बंदा कौन है? और तभी विंसेंट बोलता है ओ ये यहाँ क्यों आ गया? तभी कोल बोलता है मैं साथ चलूंगा क्योंकि मुझे डेविना से कांटेक्ट करना है, क्योंकि उसने मुझे कांटेक्ट किया है। बट विंसेंट इस बात पे यकीन नहीं करता है, बट तभी वो बोलता है कि उसका कुछ पार्ट तो जिंदा रह गया होगा आत्मा का, और वो मुझसे कांटेक्ट कर रहा था और मुझे वापस करना है। और तभी हम देखते हैं विंसेंट कुछ समझ नहीं पा रहा था, बट बोलते हैं, चलो तुम मेरे साथ चलो। और हम देखते हैं दोनों चले जाते हैं सेमेट्री की तरफ। अब वहां पर जोशुआ भी उन्हें ज्वाइन कर लेता है और हम देखते हैं पूरा स्पेल रेडी करते हैं। और जहां पर जोशुआ उन दोनों को चैनल करने वाला था और दोनों बोलते हैं कि हम उस साइड में जाएंगे, बट थिंग is अगर हम एंसेस्टर्स के हाथों पकड़े गए तो शायद हम मर सकते हैं। पर तभी जोश पूछता है तुम कैसे जा सकते हो, तुम तो एक वैम्पायर हो ना कोल।
और ये कहने के बाद कोल बोलता है, मैं कुछ महीनों के लिए विचेस था और बर्थ से मैं विच हूँ तो मुझे पता है कैसे जाना है वहां पर, बट वहां पर थोड़ा रिस्क रहेगा। और तभी हम देखते हैं वो अदर साइड पहुंच जाते हैं जो आत्माओं की दुनिया थी। और हम देखते हैं वहां जाने के बाद डेविना को ढूंढने लगते हैं स्पेल से। और हम देखते हैं डेविना वहां पहुंच तो जाती है बट उसकी बहुत ज्यादा हालत खराब थी और उसकी आत्माओं के भी टुकड़े हो चुके थे। अब फिर विंसेंट उनको लेके जाता है उस मेन सेमेट्री के अंदर और वहां पर उस मैजिक ऑब्जेक्ट को खोलता है और बोलता है ये डार्क ऑब्जेक्ट है जो लिंक को तोड़ देगा। बट तभी हम देखते हैं उस मोमेंट पे डेविना बोलती है तुम जा सकते हो विंसेंट, आगे से मैं संभालूंगी। और ये कहने के बाद विंसेंट बोलता है ऐसा वो बिल्कुल नहीं होने देगा डेविना, तुम्हें मरने की जरूरत नहीं है अब। और तभी हम देखते हैं वो विंसेंट को वहां से भेज देती है और तभी जाती है सीधा कोल के पास में और बोलती है कि प्लीज जोश को बोलना ज्यादा ना पिए और सैड ना हो मेरी वजह से, और मार्शल को बोलना कि वो मेरी फैमिली है और तुम्हें मैं कैसे गुड बाय कहूँ मुझे अब तक नहीं समझ आ रहा है। ये कहने के बाद वो इमोशनल हो जाती है, बट तभी वो बोलता है प्लीज डेविना क्लेयर, तुम मेरा पहला प्यार हो जिससे मैंने इतना ज्यादा प्यार किया है और मैं कितनी बार मर चुका हूँ और मैं वैम्पायर बॉडी के अंदर रहता हूँ, रेज के साथ रहता हूँ, बट तुम मुझे खुशी देती हो और मुझे जिंदा होने का एहसास कराती हो। और ये कहने के बाद उसको भी रियल वर्ल्ड में भेज देती है। और हम देखते हैं डेविना खुद ये मैजिक करने वाली थी जिससे कि विंसेंट की भी जान बच सके। और तभी हम देखते हैं अपना स्पेल स्टार्ट करती है और वहां पर सेमेट्री टूटने लगती है। और ये देख के दोनों होश में आ चुके थे और जोश के साथ वो वहां से भाग जाते हैं। और हम देखते हैं पूरी सेमेट्री में आग लगने लगती है और टूटने लगती है सेमेट्री, और यहाँ पर लिंक खत्म होने वाला था एंसेस्ट्रल वर्ल्ड का और रियल वर्ल्ड का। और डेविना ने इस प्रोसेस में अपने आप को सेक्रीफाइस कर दिया। अब फिर हम देखते हैं विंसेंट जो मिलता है विल कैनी से और मिलने के बाद थैंक यू कहता है उसे। और उस मोमेंट पे वो दोनों अकेले थे और तभी वो बोलते हैं थैंक्स मुझसे ये ट्रुथ शेयर करने के लिए भी, अब हम दोस्त हैं और हम मिलके इस टाउन को सही कर सकते हैं। और ये कहने के बाद हाथ मिलाने लगते हैं। और हम देखते हैं विल कैनी बोलता है मेरे अंदर भी कुछ डार्कनेस थी एक टाइम पहले जो अब सही हो चुकी है। और ये कहने के बाद विंसेंट बोलता है इससे ज्यादा डार्कनेस नहीं होगी जो इन एंसेस्टर्स के पास थी। और ये कहने के बाद हंसने लगते हैं और दोनों दोस्त बन चुके थे। अब अब हम क्लाउस को देखते हैं जो सीधा पहुंच चुका था मार्शल के पास में, जो बहुत ज्यादा गुस्सा दिखाई दे रहा है। हम देखते हैं मार्शल को शांत करने की कोशिश करता है और बोलता है हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था, प्रिया के पास लास्ट ऑप्शन था वरना वो ऐसा करती नहीं। बट तभी हम देखते हैं मार्शल बोलते हैं तुम्हारे लिए हमेशा लास्ट ऑप्शन होता है जो तुम्हारी फैमिली नहीं होता है, तुम उन सबको खत्म कर देते हो और क्या तुम मुझे भी कर दोगे कल। और ये कहने के बाद बोलते हैं नहीं मार्शल तुम तो फैमिली हो। और ये कहने के बाद मार्शल बोलता है फैमिली नहीं है हम, तुम मुझे अपना फैमिली मानते नहीं हो और पता नहीं तुम मुझे क्या मानते हो, दोस्त मानते हो, एलाई मानते हो या फिर बेटा मानते हो, कुछ भी नहीं मानते हो तुम रियलिटी में। अगर तुम मुझे अपना दोस्त एलाई मानते तो डेविना को छोड़ देते, तुमको ये नहीं करना चाहिए था। और ये कहने को गुस्सा होने लगता है और बोलते तुम हर चीज को खत्म कर देते हो, तुम्हें क्या लगता है सब कुछ फेज है और चला जाएगा। और तभी उस मोमेंट पे क्लाउस समझता है सिचुएशन को और बोलता है तुम मेरे साथ चलो। और हम देखते हैं मार्शल रोने सा लग जाता है और तभी उसके साथ जाने के लिए तैयार था और वो वाइल भी ले लेता है अपने साथ में और वहां से चला जाता है क्लाउस के साथ में। अब फिर क्लाउस लेके आ चुका था मार्शल को एक ब्रिज के ऊपर और हम देखते हैं ये ब्रिज उनकी एक मेमोरी थी जहां पर Marcel ने अपने फादर के एशेज को पानी में डाला था और इस मोमेंट पे हम देखते हैं वो पुरानी बातों को याद करवाने की कोशिश करता है, बट मार्सेल साफ करता है कि उसको कोई इंटरेस्ट नहीं है और बोलते हैं तुम क्या चाहते हो कि मैं पुरानी यादों को ताजा करता रहूं, बट रियलिटी इज तुम्हारे और तुम्हारी फैमिली के साथ रहने में मुझे हमेशा लॉस ही रहा है और मुझे कुछ ना कुछ खोना ही पड़ा है मेरी लाइफ में, और जो तुमने मेरे लिए किया है उसे डबल मैंने किया है, इसलिए तुम गलत हो, मैं गलत नहीं हो सकता हूँ इस सिचुएशन में। और तुमने और तुम्हारी फैमिली ने जो जो मेरे साथ किया है और मेरे नॉन पर्सन के साथ किया है वो कोई कम गलत नहीं था। तभी क्लाउस उसे समझाने की फिर कोशिश करता है कि हम फैमिली हैं, हम एक ही फैमिली से बिलोंग करते हो, तुम मेरे बेटे जैसे हो, हमेशा थे और हमेशा रहोगे और हमको फैमिली में नहीं लड़ना चाहिए। और तभी हम देखते हैं ये सब बातों को मार्शल पे कोई असर नहीं पड़ रहा था और वहां पर Elijah पहुंच जाता है और बोलते तुम कोई डिस्कशन कर रहे हो और क्या मैं तुम्हें डिस्टर्ब करने आ सकता हूँ। और ये देख के दोनों हैरान थे कि Elijah को कैसे पता कि हम यहाँ पर मिलेंगे। अब फिर क्लाउस उसे रोकने की कोशिश करता है और बोलता है हमारी प्राइवेट कन्वर्सेशन है, Elijah तू यहाँ से चला जा। और ये सब सुनने के बाद हम देखते हैं मार्शल बोलता है तुम्हारा फैमिली ड्रामा कभी खत्म हुआ नहीं था और ना होगा, एक मुझे समझाता है दूसरा मुझे आंख दिखाता है और ये चलता रहेगा तुम्हारा। और तभी Elijah बोलता है झूठ मत बोलो, तुम्हें पता है मैं तुमसे क्या पूछने वाला हूँ, वो चीज तुम्हारे पास कहाँ से है और, और क्या तुम्हारे पास अभी भी है। और ये कहने के बाद क्लाउस को तो कुछ पता नहीं था और मार्शल अपनी जेब से वाइल निकालता है और बोलता है हाँ तुम इसकी बात कर रहे हो क्या। और ये देख के क्लाउस को कुछ समझ नहीं आ रहा था। अब फिर Elijah बताता है क्लाउस को कि ये वही वाइल है जो उसे विंसेंट ने दी है और ये अरोरा की बॉडी से एक्सट्रैक्टेड है। और ये कहने के बाद बहुत ज्यादा गुस्सा आता है क्लाउस को और बोलता है तुमने ये सब सोची भी कैसे और तुम ये क्या करने जा रहे हो। और तभी मार्शल बोलते हैं तुम्हें टेंशन क्यों हो रही है, अगर मैं तुम्हारे बराबर बन जाऊंगा तो क्या तुम्हें डर लगता है कि राजा की कुर्सी छिन जाएगी? और तुम हमेशा ऐसे ही चाहते थे ना कि हम तुमसे दब कर रहे, तुमसे नीचे रहे और जो तुम चाहो सही कर सको। और तभी मैं सोच रहा था तुम स्माइल करके क्यों बात कर रहे हो सुबह से मुझसे और ये पुरानी बातों को क्यों लेके आए हो, क्योंकि तुम अपने आप को राइट प्रूफ करना चाहते हो और तुम माफी मांगने के बदले मुझसे माफी मंगवाना चाहते हो। और ये कहने के बाद गुस्सा दिखाई देता है बहुत ज्यादा मार्शल। और हम देखते हैं इस सिचुएशन को देख के Elijah को लगता है ये वही प्रोफेसी है जो उसने विजन्स में देखी थी, एग्जैक्ट सेम चीजें हो रही थी। और ये देख के अब Elijah घबरा रहा था। हम फिर देखते हैं कि बार बार मार्शल उसको और उसकी पूरी फैमिली को ब्लेम करता है हर बेकार हरकत के लिए जो उसकी पूरी फैमिली ने की है, जिसकी वजह से कोई ना कोई नुकसान में रहा है। और रही बात Lucien की, वो उनका दुश्मन था, Davina को क्यों मारने की कोशिश करनी पड़ी, बल्कि Lucien को मारने के और तरीके भी मिल सकते थे। और रही बात Lucien की, शायद तुमने उसके साथ कुछ बुरा किया होगा, उसको पहले टर्न किया, उसको सिखाया और फिर छोड़ दिया, उसके लिए शायद तुम विलन थे। हर बार तुम माइकलसन फैमिली अच्छी बन के नहीं रह सकती हो और ये सबको पता था। और ये कहने के बाद उन्हें वो सब ब्लेम करने लगता है और बोलता है मैं वाइल पी लूंगा, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। और हम देखते हैं Elijah को पुराने सारे थॉट्स आने लगते हैं।
जिनके अंदर वो सारे विजन्स थे, हेली का चिल्लाना, उन सब का मरना, और ये सब देख के सीधा दिल निकाल लेता है मार्शल का। और क्लाउस को कोई अंदाजा नहीं था कि Elijah ये करने वाला है। और हम देखते हैं उसको ब्रिज से नीचे फेंक देता है, जिसको देख के क्लाउस जोर जोर से चिल्लाने लगता है, बट ये सब कर दिया था फैमिली के नाम पे Elijah ने। और फिर हम देखते हैं थोड़ी देर बाद क्लाउस ने पानी में बहुत बार ढूंढा, बट उसकी लाश नहीं मिली और शायद नदी के बहाव से वो बह के कहीं निकल चुकी है। और ये देखिए क्लाउस को बहुत गुस्सा आ रहा था, बट Elijah अपना पॉइंट रखता है और बोलता है कि वो हमारा दुश्मन था और हमने उसको थोड़ा बिट्रे क्या किया, उसने हमारे खिलाफ सब कुछ कर दिया, वो स्ट्रिक्ट्स का लीडर था और उसके ने वो वाइल पी लेता तो शायद हमको खत्म कर डालता, और मैंने खुद प्रोफेसी में देखा था वो हमें बिट्रे करेगा। और ये सब कहने के बाद क्लाउस को अभी भी यकीन नहीं हो रहा था और हम देखते हैं वहां से चला जाता है और Elijah को बहुत ज्यादा रिग्रेट है, बट उसने जो किया है उसके लिए सही था। अब फिर हम देखते हैं हेली को भी बात पता चल चुकी थी, दोनों भाई घर पे आ चुके थे और तभी क्लाउस को समझाने की कोशिश करती है, मार्शल को मार दिया मानता हूं, बट तुम Elijah से बात करना शुरू कर दो और उस पर गुस्सा मत रहो क्लाउस, उसने जो भी किया है प्रोफेसी को टालने के लिए किया है और ऐसा कुछ नहीं है कि वो तुम्हारा दुश्मन है, वो तुमको हमेशा बचाते हुए आया है और Elijah की कोई गलती नहीं है। और ये कहने के बाद क्लाउस बोलता है तुम बिल्कुल कैमी की तरह साउंड कर रही हो, और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है। अब फिर हम देखते हैं हेली पहुंच चुकी थी सीधा Elijah के पास में और बोलती है गलतियां होती हैं सबसे लाइफ में और अपने फ्यूचर के लिए तो करनी पड़ती हैं। और हम देखते हैं Elijah को रिग्रेट तो हो रहा था, बट वो हेली के पास था और हम देखते हैं वो दोनों इंटीमेट होना शुरू हो जाते हैं। तो गाइस इसका मतलब ये है कोई मरे या जिए, इनको इंटीमेट होना जरूरी है हर मोमेंट पे। अब हम अगले सीन में क्लाउस को देखते हैं जो अभी मार्शल की प्लेस पे था और वहां पर जोशुआ आता है और बोलता है यहाँ पर तो मार्शल नहीं हो, बाद में आएगा। और ये कहने के बाद क्लाउस बोलता है वो आएगा नहीं, वो मर चुका है। और ये कह के चला जाता है और हम देखते हैं जोश बहुत बुरी तरह से डरने लगता है और उसको बहुत बुरा फील होता है, बट उसके साथ विंसेंट था। और हम देखते हैं जोशुआ बोलता है उसने मेरी वजह से ये सीरम नहीं पिया था और मैंने मना किया था, ओ my God वो मर गया। और तभी विंसेंट खुश होता है और बोलता है ऐसा कुछ नहीं है, उसने तुझे ऐसा जताया था कि उसने नहीं पिया क्योंकि ये लोग सोच सके कि उसने वो सीरम नहीं पिया, बट जैसे मैंने उसे दिया था ना उस दिन तभी उसने पी लिया था। और उनको जब तक लगेगा कि मार्शल मर चुका है वो तैयार होके आ जाएगा इनके लिए सरप्राइज देने के लिए। और ये कहने को स्माइल करने लगता है। और हम देखते हैं लास्ट सीन में जहां पर मार्शल वापस जिंदा हो चुका है जो पानी के अंदर है। और अब हम देखेंगे वो माइकलसन फैमिली का करेगा क्या अगले एपिसोड में। तब तक के लिए लाइक करो वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करो। और गाइस सीजन 4 तभी एक्सप्लेन करूंगा, तब वीडियो पे 150 प्लस लाइक्स होंगे, तो like the video. Take care, bye bye, sayonara and tata.